नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिखा चौहान और आप देख रहे हैं पीआरबी। सीएम की कुर्सी तक पहुंचने में nayab singh saini की राह का रोड़ा बन सकते हैं अनिल विज और बीजेपी के कई गद्दावर नेता। Haryana Election 2024 के बाद अब हरियाणा की सियासत का गरमाया हुआ माहौल ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा है। ईवीएम का किस्सा शांत नहीं हो पाया कि बीजेपी के अंदर की जो खटपट की जो खबरें हैं वो सामने आने लगी। आपको बता दें कि हरियाणा बीजेपी के दिग्गज नेता अनिल विज मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठने की महत्वाकांक्षाएं रखते हैं। जी हां, और ये बात खुद जग जाहिर कर चुके हैं। वो बोले कि मुझे सीएम बनाया गया तो मैं हरियाणा को नंबर एक प्रदेश बनाऊंगा। आपको बता दें कि हरियाणा की अंबाला कैंट सीट पर भाजपा ने जीत दर्ज की। इस सीट से भाजपा के गद्दावर नेता और प्रत्याशी अनिल विज ने निर्दलीय प्रत्याशी चित्रा सरवारा को हराते हुए सात हजार दो सौ सतहत्तर वोटों से जीत हासिल की है। जी हां, भाजपा की जीत के जश्न के बीच अब मुख्यमंत्री पद के लिए दावेदारी की जो होड़ है वो काफी जोरों से शुरू होती दिख रही है। वहीं दूसरी ओर जो है केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने भी अपना दावा पेश कर दिया है कि अब इस बार दक्षिण हरियाणा से मुख्यमंत्री बनाया जाए। राव इंद्रजीत सिंह इससे पहले भी खुलकर मुख्यमंत्री बनने की इच्छा जाहिर कर चुके हैं। सरकार गठन से पहले राव ने दो दिनों में अहीरवाल बेल्ट के आठ विधायकों से जो है मुलाकात कर हाईकमान को अपनी ताकत दिखाने का भी पूरा प्रयास किया है। जी आप देखिए, जल्दी देखिए कौन कौन से ये आठ विधायक, आपको बताते हैं। देखिए राव के सपोर्ट में ये आठ विधायक, पहला देखिए आरती राव अटेली से, डॉक्टर कृष्ण मोहन बावल से और लक्ष्मण सिंह यादव रेवाड़ी से, अनिल डहीना कोसली से और मुकेश शर्मा गुरुग्राम से, तेजपाल तंवर सोहना से, वही है ओपी यादव नरनौल से और बिमला चौधरी पटौदी से और कंवर सिंह यादव महेंद्रगढ़ से। ये जो आठ विधायक हैं ये जो है उनके समर्थन में हैं। इन विधायकों से जो है मुलाकात की है और जो हाई कमान है उसको अपनी पूरी ताकत दिखाने की कोशिश की है। उनका कहना है कि इस बार जो जिसने बीजेपी को जीत दिलाने में ज्यादा समर्थन जिस जगह का रहा है वहां से जो है मुख्यमंत्री चुनना चाहिए। मतलब जो है दक्षिण हरियाणा से मुख्यमंत्री चुनने का बात कही है। लोकसभा चुनाव के बाद एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राव ने अपने मुख्यमंत्री बनने की इच्छा जाहिर की थी। बता दें कि इस बार अहिरवाल बेल्ट से भाजपा ने ग्यारह में से दस सीटें जीती है और इसी कारण राव अब काफी जो है एक्टिव हो गए हैं। उधर अनिल विज भी टकटकी लगाए बैठे हुए हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि मुख्यमंत्री का सेहरा आखिर किसके सर सजेगा। देखिए हरियाणा में अब जो है चुनावी संग्राम तो खत्म हो गया है, लेकिन सीएम कुर्सी को लेकर महासंग्राम जल्दी ही देखने को मिल सकता है। भारतीय जनता पार्टी ने एग्जिट पोल और राजनीतिक पंडितों को गलत साबित करते हुए स्पष्ट बहुमत हासिल कर लिया। हालांकि प्रदेश में अभी भी जो है मुख्यमंत्री के चेहरे पर आखिरी मोहर लगनी बाकी है। जिस तरह भाजपा ने चुनाव से पहले इस मुद्दे को शांत रखा है, वैसे ही उम्मीद मतगणना के बाद भी की जा रही है। कुल नब्बे सीटों वाली हरियाणा विधानसभा में बहुमत का आंकड़ा छियालीस बनता है। पिछले विधानसभा चुनाव में भाजपा ने जेजेपी मतलब जननायक जनता पार्टी के साथ मिलकर इस लक्ष्य को हासिल किया था, लेकिन इस बार उसने अकेले ही चुनाव लड़ा और 48 सीटों पर पहुंच गई। लगातार तीन बार प्रदेश में जीत हासिल कर हैट्रिक लगाना पार्टी के लिए किसी भी चमत्कार से ज्यादा कम नहीं है। तो इसी मुद्दे को लेकर के अब कौन बनेगा हरियाणा का अगला सीएम, मीडिया में क्या कुछ हेडलाइंस चल रही है आपको बताते हैं। देखिए, हरियाणा में सीएम दावा ठोकने वाले राव इंद्रजीत का दाव, नए चुने नौ बीजेपी विधायक एकजुट किए और जो है हाई कमान को दिखाई अपनी ताकत। वही देखिए तीसरी हेडलाइन देखिए, सीएम कुर्सी तक पहुंचने में नायाब सैनी की राह का रोड़ा बनेंगे अनिल विज। देखिए एक और देखिए, अनिल विज बोले मैं सीएम बना तो हरियाणा नंबर वन पर होगा, शपथ लेते ही करेंगे ये काम। तो ये तो थी तमाम वो हेडलाइंस जो मीडिया में चल रही हैं हरियाणा के अगले मुख्यमंत्री को लेकर। आपकी क्या राय है इस पूरे मुद्दे में, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, बहुत बहुत धन्यवाद।